सो गाइस, आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आप लोगों को India में होने वाले top 5 scam के बारे में बताने वाला हूं, जो सबसे ज़्यादा लोगों के साथ होता है। सो हो सके तो एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। सो आइए गाइस स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जो पहला स्कैम है एक काफ़ी डेंजर होता है एंड इसमें क्या होता है कि आपका पूरा बैंक अकाउंट ही खाली कर दिया जाता है। एंड ये स्कैम जो है ये एटीएम के अंदर होता है एंड ये स्कैम उन लोगों के साथ होता है जो ज़्यादा ओल्ड है, जिन्हें अच्छे से एटीएम चलाना नहीं आता है। सो आखिर ये पूरा स्कैम कैसे होता है? एटीएम के बाहर स्कैमर लोग बैठे हुए होते हैं, चाहे एक स्कैमर हो चाहे दो स्कैमर हो, ये स्कैम एक स्कैमर भी आसानी से कर सकता है। तो वो स्कैमर क्या करते हैं, एटीएम के बाहर बैठ के नोटिस करता है कौन सा पर्सन ऐसा है जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, जिनको एटीएम इतना चलाना नहीं आता है एंड ये ज़्यादातर ओल्ड पर्सन के साथ ही होता है। सो वो नोटिस करता है, जब ओल्ड पर्सन एटीएम के अंदर जाता है उसके पीछे स्कैमर चला जाता है एंड जब ओल्ड पर्सन का एटीएम से पैसा विड्रॉ करने का टर्न आता है तो वो पीछे बैठ के उन्हें सजेस्ट करता है कि पैसा विड्रॉ करने के लिए कुछ गाइड करता है। एंड आजकल ये काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो चुका है, कोई भी अपना एटीएम डिटेल्स हाइड करता ही नहीं है। एंड स्कैमर को सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरत है वहाँ पर, पिन नंबर। जब वो पिन नंबर डालते हैं वो पिन नंबर वहाँ से नोट कर लेता है। 4 डिजिट का पिन नंबर होता है, कोई आसानी से याद कर लेता है उसे। उस स्कैमर के पास उन सारे बैंक्स का एटीएम कार्ड होता है, चाहे India में जितने भी सारे बैंक्स का एटीएम कार्ड है वो सारे एटीएम कार्ड उसके पास होता है, फेक एटीएम कार्ड। उसके बाद वो, वो स्कैमर नोटिस करता है उस ओल्ड पर्सन के पास कौन सा एटीएम कार्ड है, सेम उसी एटीएम को, एक एटीएम को हाथ में रखता है एंड उन्हें हेल्प करने के चक्कर में जब वो एटीएम से कार्ड को रिमूव करता है वो चेंज कर लेता है। उसके बाद पिन नंबर वो नोटिस कर लेता है। बस इतना ही करना होता है। जब ओल्ड पर्सन पैसा को विड्रॉ करके चले जाते हैं उसके बाद वो स्कैमर किसी और एटीएम पे जाके चेक करता है पहले बैलेंस कितना है, उसके बाद एटीएम से जितना भी लिमिट होता है पूरा अमाउंट वो विड्रॉ कर लेता है। सो अगर आपके घर में कोई ओल्ड पर्सन है तो प्लीज़ उन्हें अगर एटीएम चलाना नहीं आता है तो उन्हें प्लीज़ एटीएम पे मत भेजिए। एंड जितना हो सके आप किसी का हेल्प तो ले सकते हो एटीएम पे, लेकिन प्लीज़ पिन नंबर जब आप एटीएम पर डालते हो उससे प्लीज़ हाइड कीजिए, किसी के साथ भी शो ना करें। सो गाइस, ये स्कैम काफ़ी खतरनाक है। प्लीज़ अगर आपके घर में कोई किसी को एटीएम चलाना नहीं आता है तो उन्हें ये स्कैम के बारे में ज़रूर बताना। एंड गाइस, जो अगला स्कैम है, ये इस स्कैम का नाम है international job scam.
सो, इसमें क्या होता है, एक इंटरनेशनल कंपनी का नाम लेके आपको एक जॉब ऑफर किया जाता है ईमेल के द्वारा, एंड अगर आप उस ईमेल को रिस्पॉन्स करते हो तो वहाँ पर आपका पूरा डिटेल्स मांगा जाता है, आपका क्वालिफिकेशन हो गया, आपका डॉक्यूमेंट्स, ये सारे डिटेल्स आपसे मांगा जाता है। उसके बाद एक इंटरव्यू के लिए डेट फिक्स किया जाता है। उसके बाद जैसे आपका इंटरव्यू होता है, आपका इंटरव्यू भी लिया जाता है कॉल के द्वारा। उसके बाद आपको सिलेक्ट किया जाता है उस कंपनी में जॉब के लिए। आपको सैलरी भी बताया जाता है, कुछ ज़्यादा ही बताया जाता है कि ताकि आपके मन में लालच हो एंड आप ज़्यादा एक्साइटेड हो उस जॉब के लिए। उसके बाद मैन स्कैम स्टार्ट होता है। उसके बाद आपको एक दो दिन के बाद कॉल आता है। कॉल आके आपको बोला जाता है कि आपका इतना डेट पे आपको जॉब ज्वाइन करना है इस लोकेशन पे आके, एंड उससे पहले आपको वीज़ा को अप्लाई करना होगा। जितना जल्दी आप वीज़ा अप्लाई करोगे उतना ही जल्दी आपको जॉब मिलने का चांसेस होता है। उसके बाद आपको वीज़ा अप्लाई करने के नाम से आपके साथ पैसा मांगा जाता है, बहुत बड़ा रकम, fifty thousand, one lakh, one point five lakh, two lakh भी मांगा जा सकता है। वो स्कैमर के ऊपर डिपेंड करता है। अगर उसे लगता है कि हाँ इस बंदे के साथ फ्रॉड हम कर सकते हैं, उसके बाद वो फिर से एक वीज़ा का इशू बना के और पैसा आपसे मांग सकता है। जितने बार आप पैसा देते जाओगे उतना ही बार वो लोग रीज़न बना बना के आपसे पैसा मांग सकते हैं। जब आप पैसा देने उसे बंद कर देते हो, उसके बाद आपका ईमेल्स, आपका नंबर्स, वो सारे वो लोग ब्लॉक कर देते हैं। मैंने तो आप लोगों को एक जरिया बताया स्कैम होने का, लेकिन बहुत सारे तरीके हैं जिससे आपको जॉब का ऑफर दे के आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। सो गाइस, जो अगला स्कैम है ये काफ़ी नया स्कैम है एंड काफ़ी लोग इस स्कैम में फंस रहे हैं, क्योंकि गाइस इस स्कैम में कोविड का नाम लेके लोगों के साथ फ्रॉड हो रहा है। सो गाइस, इसमें क्या होता है, एक गवर्नमेंट का नाम लेके आपको कॉल किया जाता है एंड आपसे पूछा जाता है कि सर क्या आपने कोविड का थर्ड डोज वैक्सीन ले लिया, जिसे booster vaccine कहते हैं। ऑब्वियसली काफ़ी सारे लोगों ने अभी तक थर्ड डोज वैक्सीन नहीं लिया है। उसके बाद आपको बोला जाता है कि सर आपको अगर थर्ड डोज कोविड वैक्सीन चाहिए तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो ऑब्वियसली कोई भी मान जाते हैं एंड एग्री कर लेते हैं, रेडी हो जाते हैं कोविड वैक्सीन को रजिस्ट्रेशन करने के लिए। उसके बाद वो स्कैमर क्या करता है, आपसे आधार कार्ड का डिटेल्स लेता है। उसके बाद आपके साथ पैन कार्ड का भी डिटेल्स ले लेता है। उसके बाद बोलता है कि सर आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है, आपको बस अभी आपके फ़ोन में एक आधार कार्ड के तरफ से एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को हमें बताइए। उसके बाद जब आप वो ओटीपी उस फ्रॉड को बता देते हो, उसके बाद गाइस आपके साथ किसी भी तरीके का फ्रॉड हो सकता है।
सो, किस किस तरीके का फ्रॉड हो सकता है मैं आप लोगों को फॉर एग्जांपल बता देता हूँ। एक, आपका आधार कार्ड एंड आपका पैन कार्ड को वेरीफाई करके वो आपके नाम का लोन ले सकता है। एंड सेकंड ये हो सकता है कि आपके जो आप जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक का वो मोबाइल बैंकिंग भी बना सकता है। गाइस, सबसे इंपॉर्टेंट ओटीपी होता है। अगर आप ओटीपी शेयर करते हो तो स्कैमर के पास कई सारे रास्ते हैं जिससे वो आपके साथ फ्रॉड कर सकता है। सो गाइस, अगर आपको कोविड रजिस्ट्रेशन का कॉल आता है तो प्लीज़ अपना डॉक्यूमेंट्स का डिटेल्स एंड ओटीपी कभी भी मत शेयर करना एंड ये चीज़ें अपने फैमिली मेम्बर को भी बता दीजिए। एंड गाइस, जो अगला स्कैम है इससे सबसे Dangerous scam कहा जाता है, क्योंकि इसमें आपके साथ इस तरीके से ब्लैकमेल किया जाता है कि जब तक आपके अकाउंट में पैसा है तब तक आप उस स्कैमर को पैसा ट्रांसफ़र करते ही जाओगे, जितना भी वो मांगता जाएगा। शायद आप लोगों को सुन के अजीब लग रहा होगा, इस स्कैम को बोलते हैं nude video call blackmail scam. So इसमें आपको काफ़ी डेंजर तरीके से ब्लैकमेल किया जाता है। एंड ये स्कैम कैसे होता है, अगर आप फेसबुक यूज़ करते हो, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हो एंड अगर आप किसी भी चैटिंग करने वाले थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तब भी आपके साथ स्कैम हो सकता है। सो, इसमें स्कैम कैसे होता है, अगर आप फेसबुक इंस्टाग्राम यूज़ करते हो तो आपको कोई एक अननोन लड़की मैसेज करेगी, उसके बाद वो आपके साथ आ, कुछ अच्छा अच्छा टैक्स करती है, आपका नंबर लेती है, उसके बाद आपके साथ एक दिन दो दिन टैक्स पे बात करती है, उसके बाद व्हाट्सअप नंबर लेती है, उसके बाद आपको वीडियो कॉल करने लगती है, उसके बाद वो पूछती है कि क्या आप मेरे साथ वीडियो कॉल सेक्स करना चाहते हो। ऑब्वियसली बात है, बहुत सारे यंग पर्सन हैं मान जाते हैं जिन्हें इस स्कैम के बारे में पता नहीं है। उसके बाद जब आप उसके साथ वीडियो कॉल सेक्स करने लगते हो, उसके बाद वो क्या करती है, वहाँ से स्क्रीन रिकॉर्ड कर लेती है जो हरकत आप कर रहे हो, ठीक है, उसे तो कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो स्कैमर है। उसके बाद स्क्रीन रिकॉर्ड करने के अगले दिन से ही आपके साथ ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर देती है। ये आपका जो वीडियो है, जो मैंने आपको पहले वीडियो सेंड करती है उसके बाद ब्लैकमेल करती है, आपका जो वीडियो है ये वीडियो आपके जितने भी फैमिली फ्रेंड है, आई मीन फेसबुक में फैमिली फ्रेंड है उसे सेंड कर दूंगी, फैमिली को सेंड कर दूंगी, फैमिली फ्रेंड को सेंड कर दूंगी, ऐसा करके आपको आपके साथ ब्लैकमेल किया जाता है। उसके बाद ऑब्वियसली बात है कोई भी डर जाता है। अगर आप नहीं मानते हो तब भी ये लोग बोलते हैं कि आपका जो ये वीडियो है सोशल मीडिया पे अपलोड कर दूंगे, यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगे, फेसबुक पे अपलोड कर दूंगे। सो इस तरीके से ब्लैकमेल करते हैं ये लोग एंड आपके साथ फ्रॉड करते हैं। सो गाइस, इस तरीके से ये सारा स्कैम होता है। अगर आप इंस्टाग्राम फेसबुक यूज़ करें, कोई अननोन पर्सन अगर आपको मैसेज या फिर कॉल करता है तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिए। सो प्लीज़ इस तरीके का इस तरीके का स्कैम से बच के रहना।
एंड गाइस जो अगला स्कैम है इसे Online shopping scam बोला जाता है। एंड इस स्कैम के बारे में बताने से पहले कुछ चीज़ें मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, क्योंकि ये चीज़ें आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा। अगर आप कुछ भी प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो तो उसके बारे में आप रिसर्च करते हो, चाहे वो लैपटॉप हो या चाहे वो मोबाइल हो। आप उसके बारे में पहले यूट्यूब में जाके रिव्यू देखते हो उसका, अमेज़न पे जाके प्राइस चेक करते हो, फ्लिपकार्ट पे जाके प्राइसेस चेक करते हो, गूगल पे जाके प्राइसेस चेक करते हो, ऑफर चेक करते हो। ऑब्वियसली बात है, कोई भी अगर कुछ एक्सपेंसिव सामान खरीद रहा है तो उसके बारे में रिसर्च ज़रूर करता है। उसके बाद आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा, जिस तरीके का आप प्रोडक्ट सर्च करते हो उसी से रिलेटेड आपको एड्स आता है। एंड ये स्कैम कैसे होता है, कई सारे स्कैमर हैं, क्या करते हैं वो लोग मोबाइल, लैपटॉप इस तरीके का एड्स बनाते हैं एंड उस एड्स पे क्लिक करने के बाद एक फेक वेबसाइट ओपन हो जाता है। उसके बाद वहाँ पर आपको कई सारे मोबाइल दिखाते हैं जो कि एक्सपेंसिव मोबाइल बहुत ही कम प्राइस पे दिखाता है। उसके बाद क्या है, वहाँ पर आप क्लिक करते हो मोबाइल पे, चेक करते हो, वहाँ पर कैश ऑन डिलीवर का भी ऑप्शन होता है। उसके बाद लोग क्या करते हैं, हाँ अगर इसमें कैश ऑन डिलीवर का ऑप्शन है तो इसे हम ऑर्डर करते हैं, कैसे फ्रॉड हो सकता है, उसे ऑर्डर कर देते हैं, लेकिन वो एक फेक वेबसाइट होता है। उसके बाद स्कैम कैसे होता है, उसके बाद तीन या चार दिन के अंदर आपके पास वो प्रोडक्ट डिलीवर भी होता है। जब वो प्रोडक्ट डिलीवर होता है तो एक डिलीवर बॉय लेके उसे आपको देता है। उसके बाद जब आप उसको पैसा दोगे उसके बाद ही वो बॉक्स देता है, ठीक है, क्योंकि डिलीवर बॉय का काम है खाली डिलीवर करना, उसका कोई स्कैम है क्या है उसे कोई पता नहीं होता है। जब आप पैसा नहीं देते हो तो वो डिलीवर बॉय आपको बॉक्स देगा ही नहीं, पैसा देने के बाद ही वो बॉक्स आपको देता है। उसके बाद जब आप उस बॉक्स को खोलते हो उसके अंदर जो सामान आपने ऑर्डर किया वो नहीं होता है। अगर आपने मोबाइल ऑर्डर किया दस हज़ार का तो वहाँ पर आपको दो तीन सौ रुपये का वॉच मिलेगा, या फिर कुछ भी नहीं हो सकता है, साबुन भी हो सकता है। उसके बाद क्या होता है, आप डिलीवर बॉय को गाली देते हो कि ये तो स्कैम हो गया, मेरा पैसा वापस कर दो, तो डिलीवर बॉय आपका पैसा वापस नहीं कर सकता है, क्योंकि उसका काम है पैसा लेना, बॉक्स को देना, क्योंकि वो बॉक्स पूरा उसी स्कैमर ने उसे पूरा बॉक्स को पैक करके दिया है। सो, अगर आप ओपन करते हो तो वो डिलीवर बॉय लेगा ही नहीं। एंड जब आप उस वेबसाइट पे जाते हो तो वहाँ पर आपको एक्सचेंज का तो ऑप्शन दिखाई देता है, लेकिन आप जब वहाँ पर क्लिक करते हो वहाँ पर कोई एक्सचेंज का ऑप्शन नहीं होता है। इस तरीके से स्कैम होता है गाइस। कहीं सारे थर्ड पार्टी वेबसाइट हैं जहाँ से लोगों के साथ डेली स्कैम होता है, और ये हर जगह ये एड्स आपको आ सकता है, किसी भी सोशल मीडिया पे आपको इस तरीके का एड्स आ सकता है। सो गाइस अगर कम प्राइस दिख रहा है तो तुरंत उसको ऑर्डर मत कर देना, उस वेबसाइट के बारे में एक बार रिसर्च ज़रूर करना। एंड अगर आप कुछ भी सामान ऑर्डर कर रहे हो तो मिंत्रा, फ्लिपकार्ट, अमेजोन से ही ज़्यादातर ऑर्डर करना।
सो गाइस, ये जो पांच स्कैम के बारे में मैंने आप लोगों को बताया, आई होप इससे शायद आप लोगों को कुछ चीज़ें सीखने को मिला होगा, कुछ चीज़ें आप लोगों को पता चल चुका होगा। सो आई होप आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दोगे, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना गाइस, क्योंकि इस चैनल पर मैं इसी तरीके का अवेयरनेस वीडियो डेली अपलोड करता हूं। एंड गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, अगर आपको इस तरीके का और भी और भी स्कैम के ऊपर वीडियो देखना पसंद करते हो तो प्लीज़ कमेंट्स पे पार्ट टू ज़रूर लिख देना। और भी बहुत सारे स्कैम है जो India में डेली होता है। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए आशा स्कैम से बच के रहना, बी सेफ एंड जय हिंद।